आप लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ अच्छे से होंगे। तो दोस्तों, आज मैं इंस्टेंटली आलू की ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ। बेहद ही लजीज और स्वादिष्ट है दोस्तों। बच्चा बच्चा उंगली चाट चाट कर खाएगा दोस्तों। और एक रोटी के जगह आप सौ रोटी खा जाओगे और एक कटोरी के जगह सौ कटोरी चावल खा जाओगे। ये इतना लजीज सब्ज़ी है आलू की। और आलू जो है दोस्तों बहुत ही कॉमन सब्ज़ी है और सबके घर में ये बनता है, सबके घर में इजीली अवेलेबल भी रहता है और आलू सब कोई पसंद करता है, सब बड़े चाव से खाते हैं, बहुत हेल्दी भी होती है, बच्चों को आलू की सब्ज़ी ज़रूर खिलानी चाहिए। और इस रेसिपी की खास बात की अभी फेस्टिवल आने वाला है या आपके घर में कोई भी फ़ंक्शन वगैरह सब हो, कोई भी ओकेज़न हो तो ओकेज़न स्पेशल फेस्टिवल स्पेशल थाली में आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं और अपने ओकेज़न फेस्टिवल का भरपूर आनंद ले सकते हैं। जो सब्ज़ी है आपकी थाली की, स्पेशल थाली की रौनक बढ़ा देगा दोस्तों। और दुर्गा पूजा, दीपावली, होली, किसी भी फेस्टिवल में आप इस सब्ज़ी को इस ट्रिक से बना के एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि ये रेसिपी कैसे बनती है। रेसिपी शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे अनुरोध है, निवेदन है, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी ऐसी अच्छी अच्छी और प्यारी रेसिपी के लिए सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिए ताकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाए। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो काजू लिया है मैंने, 21 से 22 पीसेज है और इसमें हम गर्म पानी दे के 12 से 13 मिनट इसको छोड़ देंगे ढक के। ये अर्ली सॉफ्ट हो जाएँगे और बहुत ही बढ़िया इसका पेस्ट बनके रेडी होगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो सूखी हुई मिर्ची है, तो यहाँ पे मैं सूखी हुई मिर्ची को इस तरह से तोड़ दे रही हूँ और इसका जो सीड्स है इस तरह से मैं निकाल दे रही हूँ। तो यहाँ पे सूखी हुई मिर्ची मैं सात से आठ पीस इसी तरह से तोड़ तोड़ के इसमें रखूँगी दोस्तों। ये लीजिए दोस्तों, मिर्ची को मैंने दो भागों में तोड़ लिया और इसका जो सीड्स है इसको अलग कर दिया है। ये जो है मिर्ची बहुत ही स्पाइसी वाली है। अब हम इसमें भी गर्म पानी डाल के इसको भी 12 से 13 मिनट छोड़ेंगे ताकि ये अर्ली सॉफ्ट हो जाए और इसका भी पेस्ट बहुत ही सॉफ्ट बने। तो दोस्तों इसके, इस मिर्ची के एवज में आप कश्मीरी मिर्ची जो आती है ना उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। अनफॉर्चुनेटली दोस्तों वो मिर्ची मुझे मिली नहीं, मैंने सारे मार्केट में ढूंढ लिया, एक एक मार्केट छान लिया, मुझे वही इस्तेमाल करना था लेकिन वो नहीं मिला, तो इसीलिए मैं ये मिर्ची इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपको कश्मीरी मिर्ची मिल जाए तो आप उसी मिर्ची का इस्तेमाल कर लीजिएगा इस रेसिपी में। तो जब तक हमारा काजू और मिर्ची सॉफ्ट हो रही है तब तक यहाँ पे एक छोटी सी तैयारी कर लेते हैं। एक बर्तन लेंगे और इस बर्तन में आप देख सकते हो एक चम्मच हम एक विशेष मसाला रेडी करेंगे इस सब्जी के लिए। एक चम्मच जीरा है वो डाल लेंगे। साथ ही साथ यहाँ मोटी वाली मीठी सौंफ जो आती है ना तो एक चम्मच भर के हम ये भी ले लेंगे। अब हम यहाँ पे एक चम्मच करीब साबुत धनिया जो होती है वो इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, हाफ़ स्पून गोल मरीच है तो ये भी इस्तेमाल करेंगे। और यहाँ पे खड़े मसाले हैं तो इतना करीब आप देख सकते हो दालचीनी है, एक बड़ी इलायची है और पाँच यहाँ मैंने हरी इलायची ली है और यहाँ पे चार मैंने लौंग लिया है तो इसको भी हम इसमें शामिल कर लेंगे। दोस्तों यहाँ एक पैन मैंने चढ़ा दिया और ये जो मसाला है, इन सारे मसालों को हम इसमें हल्का सा रोस्ट करें। ले लीजिए दोस्तों, एक से डेढ़ मिनट में इसको हमने अच्छे से भून लिया है। इसका कलर भी चेंज नहीं हुआ है और खुशबू भी बहुत बढ़िया आ रही है। साथ साथ ये जला भी नहीं है और बढ़िया से इसकी नमी भी मर गई है। इसको थोड़ा सा हम इन सारे मसालों को ठंडा होने देते हैं। इसका फ्लेवर बहुत ज़बरदस्त आने वाला है इस सब्ज़ी में। और इस मसाले की खास बात की अगर आप इस ट्रिक से इस मसाले को ग्राइंड करके रख लोगे, अभी दुर्गा पूजा, दीपावली सब आ रहा है, उसमें तो सात्विक तरीके से भोजन बनता है तो इस मसाले को आप सब्ज़ी वगैरह सब में इस्तेमाल कर सकते हो। इसको थोड़ा ठंडा होने देते हैं हम। पहले ही बॉईल करके रखा हुआ था, ये ज़्यादा सौगी नहीं होने चाहिए। अब इन सारे आलू में क्या करेंगे, स्पोक से इस तरह से छेदा कर देंगे ताकि जो मसाला फ्लेवर जो भी टेस्ट वगैरह है वो आलू के अंदर अंदर तक चला जाए। तो सारे आलू को मैं स्पोक से इस तरह से छेदा कर ले रही हूँ। ये लीजिए दोस्तों, स्पोक से सारे आलू में हमने छेदा कर दिया है, इसको साइड रख देते हैं। यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, घर की फ्रेश दही है और इसको हमने मटकूरा में पोड़ा था। बहुत ही टेस्टी दही जमती है इस मटकूरे में और बहुत ही हेल्दी होती है बच्चों से बड़ों के लिए। इस तरह से दही ठंडी में खाए, बरसात में खाए या फिर आप गर्मी में खाएँ तो इसी बर्तन में पौड़ना चाहिए और किसी भी मौसम में इस दही का लुत्फ़ उठा सकते हैं, कभी भी नुकसानदायक नहीं होता है। तो यहाँ पे हैंड विस्कर है, हैंड विस्कर की सहायता से हम इसको मिला लेते हैं। आप रही जो आती है ना लकड़ी वाली मथनी, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन मैं हैंड विस्कर से ही इसको अच्छी तरह से पहले फेंट लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इसको हमने अच्छे से फेंट लिया है। आप जब ये रेसिपी बनाओ तो थोड़ी सी फ्रेश दही लीजिएगा, खट्टी दही बिल्कुल मत लीजिएगा। ये फ्रेश दही है और खट्टी भी नहीं है, इसको हम साइड रख देते हैं। अब दोस्तों ये मिर्ची को और ये काजू को और ये जो हमारा मसाला है, इन सबको हम मिक्सी के जार में एक एक करके ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये लीजिए दोस्तों, काजू का और मिर्ची का साथ ही साथ मसाले का हमने सब कुछ पीस पास के रख लिया है। अब इस मसाले में जो है दोस्तों, हाफ़ स्पून करीब हम इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे और इन सारे मसालों को हम अच्छे से मिला लेते हैं दोस्तों। तो इस मसाले को आप किसी भी सब्ज़ी में डालोगे ना दोस्तों, बर्थ हो या बिना बर्थ के, तो उस सब्ज़ी का जायका बढ़ जाएगा। ये देखिए दोस्तों, इसकी खुशबू बहुत ही बढ़िया है। तो दोस्तों ये फेंटे हुए दही जो है, इसमें सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हो वन फोर्थ करीब हम टर्मरिक पाउडर ऐड करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे जो पीसा हुआ हमारी रेड मिर्ची है ना, उसको भी हम इसमें दे देते हैं दोस्तों। तो बहुत ही ज़बरदस्त सब्ज़ी है दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और साथ ही साथ यहाँ पे जो हमारा पिसा हुआ काजू है, काजू का पेस्ट तो वो भी हम इसमें दे देते हैं। ये देखिए, अब इन सारी चीज़ों को हम बढ़िया से इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं, इसमें भी थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं। तो दोस्तों, ये दोनों कटोरी में हमने पानी डाल दिया है, क्यों वेस्ट करना दोस्तों। और साथ ही साथ यहाँ पे काजू का भी हमने थोड़ा सा जो पानी था इसमें दो दो चम्मच करीब दोनों में पानी ले लिया है। अब इन सारे चीज़ों को हम आपस में बढ़िया से मिला लेते हैं। ये देखिए, बढ़िया से मिल जाएगा इस हैंड विस्कर से। इसी में मैं सब कुछ काम कर ले रही हूँ मटकूरा से। फालतू का बर्तन भी क्यों ज़्यादा करना दोस्तों। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है, इसको साइड रख देते हैं। तो ये लीजिए दोस्तों, ऑयल को मैं पहले ही गर्म होने के लिए दे दिया था। ऑयल मेरी काफ़ी हीट थी, इसीलिए मैंने इसको गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर दिया है। अब जो भी आलू है उसको मैं लाइट ब्राउन होने के बाद एक अलग से, ये देखिए कितना बढ़िया इसका कलर आ गया है, जलाना बिल्कुल नहीं है। अलग से बर्तन में इसको निकाल देते हैं और मैंने मस्टर्ड ऑयल में ही सारे आलू को फ्राई किया है, क्योंकि मस्टर्ड ऑयल जो होता है काफ़ी हेल्दी होता है और उसका टेस्ट फ्लेवर भी बढ़िया होता है। और मैंने लोहे वाली कढ़ाई में ही आलू को फ्राई किया है। लोहे वाले जो आयरन की कढ़ाई होती है उसमें सब्ज़ी वगैरह कुछ भी आप चीज़ रेसिपी बनाइए, वो बहुत ही अच्छी बनती है, हेल्दी होती है लोहे वाले जो कढ़ाई होती है। तो ये लीजिए दोस्तों, गोल्डन ब्राउन तक आलू को हमने फ्राई कर लिया, अलग से बर्तन में इसको निकाल लिया। कढ़ाई चढ़ा दी है गैस पे, इस पे दो चम्मच करीब हम मस्टर्ड ऑयल डाल देते हैं दोस्तों। तो ये दो चम्मच मैंने मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है। अब ऑयल जो है, मस्टर्ड ऑयल काफ़ी हीट हो गई है, तो इसमें एक चम्मच करीब हम जीरा डाल देंगे। साथ ही साथ यहाँ पे सूखी हुई दो मिर्ची डाल देंगे, सूखी हुई तेज पत्ता डाल देंगे। अब यहाँ पे जो है दो चम्मच करीब मैं रेड चिली पाउडर ले रही हूँ। साथ ही साथ अब जो हमने मसाला ग्राइंड करके रखा था दोस्तों, उसको भी इसमें ऐड कर देते हैं। अब इन सारे मसालों को अच्छी तरह से भून लेते हैं दोस्तों। लो टू मीडियम पे ही हम भूनेंगे, जलाना इन सारे मसालों को बिल्कुल नहीं है, नहीं तो टेस्ट फ्लेवर जो हमारे मसालों का है वो ख़राब आ जाएगा। दोस्तों मसाले अच्छे से भुना गए हैं, देख सकते हैं बढ़िया सा इसका कलर आ गया है। इस करके ये जो दही का रखा था पूरा प्योरी इसमें डाल देते हैं धीरे धीरे। इस स्टेज पे छींटे भी उठते हैं तो पकने का चांस रह सकता है, इसीलिए गैस का फ्लेम कम कर दीजिएगा। अब यहाँ पे दोस्तों हमने इसमें चार से पाँच चम्मच पानी ले लिया है। नमक है इसीलिए डेढ़ चम्मच जो है मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों अब इसको ढक्कन लगा के हम लो टू मीडियम पे पाँच मिनट के लिए सारे जो प्योरी मसाला वगैरह है पकने देते हैं। तो ये लीजिए दोस्तों, पाँच मिनट हो गया है। अब इस ढक्कन को हम निकाल देते हैं। बढ़िया से हमारी ग्रेवी बनके रेडी हो गई है। आलू जो फ्राई करके हमने रखा था इसमें धीरे धीरे करके डाल देते हैं। मैं धीरे धीरे डाल दे रही हूँ इसमें। आलू देने के बाद दोस्तों यहाँ पे केचप है।
ये बच्चों को बहुत पसंद आएगी ये सब्ज़ी इस ट्रिक से बनाने से। तो यहाँ पे केचप मैंने अढ़ाई चम्मच लिया है तो इसको भी हम दे देते हैं। ये टोटली ऑप्शनल है, आप देना चाहो तो दे भी सकते हो, नहीं तो इसको स्केप कर सकते हो। आलू केचप जो अभी हमने डाला था, इसको मिला लेते हैं आपस में इन सारी चीज़ों को बढ़िया से। अब इसको हम ढक्कन लगा के लो टू फ्लेम पे 10 मिनट के लिए पकने देते हैं। तो ये लीजिए दोस्तों 10 मिनट हो गया है और ये जो हमारी सब्ज़ी है, खुशबूदार आलू की सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है। मसाला वगैरह, ऑयल सब बढ़िया से ये पक के रेडी हो गया है। इस स्टेज पे हम गैस का फ्लेम जो है बिल्कुल बंद कर देते हैं। तो दोस्तों, गैस बंद करने के बाद यहाँ पे फ्रेश फ्रेश कोरिएंडर लीव है, वो दे देते हैं। तो दोस्तों, अब इसको पाँच से दस मिनट ढक्कन लगा के छोड़ देते हैं। तो दोस्तों, पाँच से दस मिनट हो गया है। देखिए, अब हम इसमें एक थोड़ा सा और इसका टेस्ट फ्लेवर इनहेल्स हो जाएगा। छोटी सी चीज़ करते हैं। शुद्ध देसी गाय का घी ले लिया है, इसी में हम तड़का मारेंगे। तो घी गरम हो गई है और मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब यहाँ पे कड़ी पत्ता हम डाल देंगे, साथ ही साथ पिंच भर हींग डाल देंगे दोस्तों। देने के बाद यहाँ पे दो चम्मच करीब मैंने रेड चिली पाउडर डाल दिया है, साथ साथ सौंठ का पाउडर भी डाल दिया है दोस्तों। क्लिप नहीं दिखा पाई क्योंकि एक ही हाथ से सब कुछ करना पड़ता है, वीडियो भी और मोबाइल भी पकड़ रही हूँ दोस्तों और बोल भी रही तो नहीं हो पा रहा है। तो आप इसमें पिंच भर हींग ज़रूर डाल दीजिएगा, कड़ी पत्ता डाल दीजिएगा और साथ ही साथ यहाँ पे सौंठ का पाउडर डाल दीजिएगा, दो चम्मच भर के रेड चिली पाउडर डाल दीजिएगा। अब इन सबको अच्छे से हम थोड़ा सा कड़कने देते हैं, उसके बाद हम सब्जी में तड़का मार लेंगे। ये रही हमारी तड़का और ये रही हमारी सब्जी। तो बस इसको तड़का मार दीजिए और एक मिनट के लिए करीब ये जो खुशबू है बाहर ना जा पाए, ढक्कन लगा के छोड़ दीजिए। एक मिनट हो गया है दोस्तों और ये लीजिए कितना परफेक्ट, कितना बढ़िया आपका ये सब्जी बनके रेडी हो गया है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो तड़का मैंने मारा है, इस तरह से ही ये सब्जी मैं अपने घर में बनाती हूँ। मेरे पूरे परिवार को बहुत पसंद आता है। आप चाहो तो हींग का, सौंठ का, जब हम मसाला भून रहे थे तब भी आप मिला सकते थे, लेकिन इस तरह से तड़का मार के उसके बाद आप मिलाओगे ना तो सब्जी का जो टेस्ट है बहुत ही ज़बरदस्त आता है, निखर के आता है, टेस्ट इनहेल्स हो जाता है। आप सौंठ के पाउडर के बजाय अदरक भी ले सकते हो। जब हमने पीसा था उसमें आप जिंजर दे दीजिएगा अगर आपके पास सौंठ का पाउडर नहीं है। ये सब्जी देख सकते हैं दोस्तों कितनी बढ़िया लग रही है, एकदम दिल खुश हो जाएगा। तो दोस्तों आप इसको किसी के साथ भी सर्व कर सकते हो। ये देखिए दोस्तों कितना लाजवाब और कितना डिलीशियस लग रहा है। पूरी पराठे रोटी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हो और इस तरह से आप एक बार बनाओगे ना तो बार बार आपका दिल ललचाएगा। तो दोस्तों थोड़ी सी जो इस सब्ज़ी की ग्रेवी है, मैंने ऐसी ही गाढ़ी ठीक रखी है। आप चाहो तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जैसा आपको इच्छा है ऐसा रख सकते हो दोस्तों। तो जब तक ऐसी ही प्यारी रेसिपी से मिलती हूँ इंस्टेंट रेसिपी से, तब तक आप इस रेसिपी को बनाइए, फुल फैमिली इंजॉय कीजिए और खाते खाते अपने इस प्यारी सी दोस्त को याद कीजिए। Bye bye, take care.